आज का हमारा विषय है gout डिजीज़ के बारे में। आने का कारण क्या है, बचपन में कैसे पहचान सकते हैं, जिंदा मुर्गी हो तो कैसे पता करें कि इस मुर्गी को gout की बीमारी है और मर जाती है तो कैसे चेक करेंगे, कहाँ पर क्या देखेंगे, और लास्ट में बात होगी कि इसका इलाज क्या है, medicine कौन सी और कितनी देना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mehsoos qureshi, मध्य प्रदेश के सिवनी ज़िले से आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल desi murgi palan। चलिए शुरू करते हैं। मुझे फार्मर ने दो वीडियो भेजे हैं। किसान ने गुजरात से हैं और जिंदा मुर्गी थी तब उसका सिम्टम्स क्या था, उन्होंने क्या चेक किया, और जब मुर्गी मर गई तो पोस्टमार्टम करके क्या-क्या उन्होंने देखा। दोनों वीडियो आप देख लीजिएगा, फिर मैं विस्तार से आपको समझाता हूँ।
सर ये मेरी मुर्गी है और इसको उल्टी करते हैं ना, ऐसी उथमी घुमाते हैं इस तरह से, इसको पकड़ के कि नहीं, इसको इस तरह से घुमाते हैं ना तो उसमें से पानी निकलता है। वो पानी अभी फ़िलहाल मैंने निकाल चुका हूँ, अब ने, अब उसमें पानी नहीं रहा, निकल गया है पानी। उसमें से पानी वाइट सफ़ेद ही निकला हुआ है। अब इस तरह से हो गई है और कुछ दाना नहीं खाती। उसका कारण क्या है सर, और उसकी कोई दवाई हो तो बताइए। फ़िलहाल मैंने दूसरी मुर्गियों से इसको अलग कर दिया हुआ है। सर वो एक मेरी मुर्गी का मैंने आपको वीडियो भेजा था, इसी मुर्गी का भेजा था। उसको उथमी करते थे तो उसके मुंह में से पानी निकलता था। वो अभी दो कलाक में मरी मर गई है। तो अब उसको मैंने पोस्टमार्टम किया है तो उसी के अंदर ये कलेजी है ना, कलेजी के ऊपर धोला सा छार लग गया है और चूने का किस तरह से लगता है इस तरह से हो गया है। देखिए सर, ये कलेजी पर हो गया है। इसको यूं मारते हैं हाथ तो आ जाता है। उसका कारण क्या है? और दूसरा ये होता है ना, ये तेरा और तेरी पर अक्खा ऐसा मिक्स हो गया है। और इसका जो ये दिल होता है ना, दिल, इसमें से उसका खून अक्खा जमेला हुआ है, अंदर खून जम गया हुआ है। और दूसरा अंदर से सफ़ेद पानी निकला, इसके अंदर से सफ़ेद पानी निकला है। और ये भी सारा सब तेरा जाम हो गया है, चोट गया हुआ है। और ये अंडे दे, देती थी, अंदर अंडे भी है इसमें फ़िलहाल। और सब उसका पेट बहुत ही हजम ने सब ये बहुत ही ख़राब हो गया है। उसका कारण क्या होगा?
तो सबसे पहले हम बात करते हैं gout की बीमारी आने का कारण क्या है। हो सकता है कि आपका एक दिन का चूज़ा हो या एक साल की मुर्गी हो। जानेंगे कैसे? अगर बचपन में हम मुर्गियों को पालते हैं, ब्रूडिंग करना स्टार्ट करते हैं, एक दिन का बच्चा खरीद के लेके आए और सौ पर तीन पानी के बर्तन नहीं हैं और वह पानी भी साफ़ नहीं है, पानी की कमी के कारण शरीर में यूरिक एसिड बनता है और gout की बीमारी मुर्गियों में होती है। अब जिंदा में कैसे पहचानेंगे? जिंदा में आपको पहचानने का तरीका ये है कि जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, बिल्कुल चूने की तरह सफ़ेद डायरिया, या जो स्कूल में लिखते थे ना ब्लैक बोर्ड में बचपन में हमने पढ़ाई की है, उस समय चौक जो होती है ऐसी मुर्गी बीट किया करती है। तो आप ये समझ जाएं कि मुर्गी के शरीर में यूरिक एसिड जमा हो रहा है, फास्फोरस कम बन रहा है। और आपको यह भी देखना है, अगर आप घर का फीड बना के देते हैं, जैसे बहुत सारे बॉयलर की फार्मिंग करने वाले फार्मर घर का फीड बनाते हैं, तो कैल्शियम ज़्यादा है या प्रोटीन ज़्यादा है, कैल्शियम की मात्रा को कम कर दें या प्रोटीन ज़्यादा है, जैसे साढ़े बाईस परसेंट प्री स्टार्टर में हुआ करता है, स्टार्टर में लगभग इक्कीस परसेंट प्रोटीन होता है और फिनिशर में साढ़े उन्नीस परसेंट के आसपास प्रोटीन होता है। अगर आप घर का फीड बना रहे हैं और इतना ज़्यादा फीड उस पर कैल्शियम और प्रोटीन की मात्रा जो मैंने बताया उससे ज़्यादा रखी है, तो आपको कुछ मक्का ऐड करके और ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि ये सारी जो बीमारी है फैलने वाली तो है नहीं। जैसे किसान ने बताया कि मैंने मुर्गी को अलग कर दिया, अलग करने की आवश्यकता भी नहीं थी, ये फैलती नहीं है, मैनेजमेंटल प्रॉब्लम है। पानी के बर्तन कम होना, पानी ख़त्म हो गया, हमने ड्रिंकर चेक ही नहीं किए, यानी मुर्गी कम पानी पी रही है, या घर का फीड बनाते हैं, घर के फीड में आप कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा कर देते हैं या प्रोटीन बढ़ाकर बनाते हैं, और मुर्गी के शरीर में प्रोटीन और कैल्शियम ज़्यादा देने से फास्फोरस कम बनता है। तो आप देखिएगा कि बचपन में चूज़ा बिल्कुल सफ़ेद डायरिया करता है और वह डायरिया उसके पीछे चिपक जाता है, बीट करने वाली जगह जो वेंट होती है वहाँ पर चिपक जाता है। और आप बिछावन में भी देखेंगे तो बिल्कुल चौक और चूने की तरह बीट मुर्गियाँ करेंगी। तो आप यह समझ जाएं कि हमारी गलती के कारण यह हो रहा है। पानी के बर्तन सौ पर तीन रखेंगे, घर का दाना बना रहे हैं तो प्रोटीन और कैल्शियम की मात्रा कम करेंगे, उसी कारण से फास्फोरस कम बनता है। और यही फास्फोरस कम बनने के कारण मुर्गियां बिल्कुल वाइट बीट करती हैं, सफ़ेद डायरिया लगता है और यह यूरिक एसिड हुआ करता है। बड़ी मुर्गियों में एक चीज़ और देख सकते हैं आप कि उनके पैरों को देखिए, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ऐसा पैरों की गठान में, पंजे में, घुटने में ऐसा यूरिक एसिड जमा हो जाता है। तो बीट से पहचान सकते हैं, पहली चीज़ तो ये है। और दूसरा, पैरों की गठान देखकर भी पहचाना जा सकता है, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। और यह रोग नहीं है।
यह रोग हमने बनाया हुआ है, हमने मैनेजमेंट ख़राब करके इस रोग की उत्पत्ति की है। जब हमने बचपन में चूज़ा डाला, ब्रूडिंग ठीक से नहीं किया, ठंड के दिन में ब्रूडिंग चल रही थी, बहुत ठंडा पानी दिया, बहुत ठंडा पानी होने के कारण चूज़ों ने पानी नहीं पिया तो पानी की कमी आई। तो पहला फॉल्ट ये। दूसरा ये है कि जब सफ़ेद डायरिया बच्चों में होता है तब भी हमने नहीं देखा, दूसरी गलती हमने खा गए। तीसरी गलती क्या है कि जब उनके पैरों में यूरिक एसिड जमा हुआ, पैर बेढंगे हो गए और पैर मोटे दिख रहे हैं, तब भी नहीं देखा। अब मुर्गी मर गई तो मरने के बाद जैसे ही पोस्टमार्टम करने के लिए पेट खोलेंगे तो स्क्रीन के सामने देखिएगा, ऐसे लीवर के अंदर और पूरे पाचन तंत्र में जितना पेट के अंदर मटेरियल हुआ करता है, जिसको पूरा पाचन तंत्र कह देंगे हम एक लाइन में, इस पर चूने की, जैसे हम दीवार पर चूना पोता करते हैं, ऐसा चूने की परत दिखाई देगी। पूरे पाचन तंत्र में पेट के अंदर चूना जैसा सफ़ेद वाइट वाइट एक लेयर जमा हो जाएगी, जैसे दीवार में हमने चूने की पुताई की हो, ऐसा मुर्गी के पेट के अंदर चूना भर जाएगा। तो आप समझ जाएं कि इस मुर्गी के मरने का कारण है gout, और gout की बीमारी हमने पैदा किया है, तो हमने सुधार नहीं किया, यानी लॉस पर जाने के चांस हमारे हैं, मुर्गी मरेगी और नुकसान हमारा होगा। तो दोस्तों अंत में बात आती है कि इलाज क्या है। तो इलाज के लिए आप ये कर सकते हैं कि पाँच ग्राम एक लीटर पानी में गुड़ मिलाकर तीन घंटे के पानी में दे दें दिन भर में, ऐसा पाँच दिन करिएगा तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। और घर का फीड बनाने वाले हैं तो कैल्शियम और प्रोटीन की मात्रा कम कर दीजिएगा। और अभी कम्युनिटी गाइड स्ट्राइक आ गई थी तो मैं किसी भी मेडिसिन की फ़ोटो नहीं डालता, मगर नाम बता देता हूँ। अगर आपके फार्म पर gout की शिकायत चल रही है तो नेफ्रोटैक, gout गार्ड, नेफ्रोगार्ड, यूरोकेयर, नेफ्रोपैक, बहुत सारी medicine आती हैं। तो ये पांच medicine में से कोई एक medicine लाकर पाँच दिन चला दीजिएगा। उस पर पीछे लिखा रहता है कितने पानी में कितना देना है। तो मैंने पांच medicine का नाम बताया, पांचों में से कोई एक medicine पाँच दिन चलाएंगे, जितना डोज लिखा उतना चलाएंगे, और उसके बाद दो दिन यूरो फ्रेश ज़रूर चला दें। बहुत सारे किसान वीडियो भेजते हैं, उनको रिप्लाई नहीं मिलता है, मतलब कारण जानिएगा, गौर से सुनिए कारण क्या है कि आपको रिप्लाई नहीं मिलता है। तो अब समय आ गया है दोस्तों वीडियो को लाइक करने का, चैनल को सब्सक्राइब करने का। जो लोग मोबाइल को खड़ा पकड़ के वीडियो बनाते हैं उनके वीडियो शामिल भी नहीं किए जाते, उनको रिप्लाई भी नहीं दिया जाता है। जो लोग मोबाइल को लिटा के आड़ा करके दोनों हाथ से मोबाइल पकड़ते हैं, साफ़ सुथरा वीडियो बनाते हैं, उसमें समस्या बोलकर बताते हैं, उनको मैं रिप्लाई दिया करता हूँ। यह था आज का वीडियो। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल में कर लीजिएगा। मैं बीमार मुर्गियों के इलाज के वीडियो बनाते रहता हूँ। अगली मुलाकात बहुत जल्द होगी, तब तक के लिए नमस्कार, आदाब, जय हिंद, जय भारत।